YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
अॉप्रेशन ब्लू स्टार की चौंतीसवीं बरसी को देखते हुए स्वर्ण मंदिर और आसपास के इलाकों में तीन हज़ार से अधिक पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया। बताया जा रहा है कि अकाल तख्त पर लाखों सिख श्रद्धालुओं के पहुँचने का अनुमान है, इसलिए सुरक्षा बढ़ा दी गई है। सेना ने स्वर्ण मंदिर परिसर से आतंकवादियों को बाहर निकालने के लिए साल उन्नीस सौ चौरासी में अॉप्रेशन ब्लू स्टार चलाया था। इसके बाद से धार्मिक प्रार्थनाएँ आयोजित होती हैं। इसी के चलते पुलिस अधिकारियों की छुट्टियाँ रद्द भी कर दी गई हैं। स्वर्ण मंदिर के आसपास करीब बत्तीस पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है। एक अधिकारी ने बताया कि हवाई अड्डे, रेलवे स्टेशन और बाईपास सहित शहर के प्रवेश और निकास मार्गों पर भारी संख्या में पुलिस बल को तैनात किया गया है। बाहर से नगर में आने वाले वाहनों की गहन जाँच की जा रही है ताकि किसी भी शरारती तत्व के प्रवेश को रोका जा सके। सरकारी सुरक्षा एजेंसियाँ और शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक समिति के अधिकारी नगर में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए लगातार काम कर रहे हैं। एसजीपीसी ने भी अपने स्वयंसेवकों को मंदिर परिसर के आसपास तैनात कर रखा है। पुलिस महानिदेशक सुरेश अरोड़ा पहले ही सुरक्षा व्यवस्था का जायजा ले चुके हैं। इस बीच उग्र सिख संगठन दल खालसा ने सेना के कृत्य के विरोध में 6 जून को अमृतसर में बंद का आह्वान किया है। आपको बता दें कि हाल ही में पंजाब के बटाला में पुलिस ने तीन खालिस्तान समर्थकों को गिरफ़्तार किया है। पुलिस का कहना है कि गिरफ़्तार खालिस्तान समर्थक प्रतिबंधित संगठन सिख्स फॉर जस्टिस से संबंध रहे हैं। बटाला पुलिस ने संदिग्धों के पास से अवैध हथियार और खालिस्तान का समर्थन करने वाले पोस्टर भी बरामद किए हैं। और वहीं उत्तर कश्मीर के बांदीपुरा ज़िले में मंगलवार रात आतंकवादियों ने सेना के एक शिविर पर घुसने की कोशिश की है। आतंकियों ने रात करीब साढ़े आठ बजे हाजिन इलाके में सेना के तीस राष्ट्रीय राइफल्स के शिविर के गेट पर ग्रेनेड फेंके। उसके बाद आतंकियों ने फायरिंग की। जवानों ने इस हमले का फ़ौरन मुंहतोड़ जवाब दिया। इस पर आतंकी भाग खड़े हुए। हमले में दो जवान घायल हुए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चार से पाँच आतंकियों को शिविर के बाहर देखा गया। कैंप पर दो तरफ़ से हमला किया गया है। आतंकियों ने पहले गेट पर कई ग्रेनेड फेंके, उसके बाद उन्होंने फायरिंग की। सुबह रोशनी होते ही शिविर के आसपास सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। फरार आतंकियों की तलाश भी की जा रही है। जवानों ने पूरे इलाके को घेर लिया है। इलाके में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। हालाँकि अंधेरा होने के चलते सर्च ऑपरेशन में थोड़ी दिक्कत हो रही है। इसके अलावा रमजान के चलते स्थानीय लोग भी घरों से बाहर हैं। ये इलाका लश्कर का गढ़ माना जाता है। आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों में सुरक्षा बलों पर किया गया ये सबसे बड़ा हमला माना जा रहा है। जवानों पर हमले के अलर्ट के चलते शिविर में भी जवान बेहद अलर्ट थे। इसके चलते आतंकी शिविर के भीतर दाखिल नहीं हो सके। शुरुआती खबरों में फिदायीन हमले से इनकार किया जा रहा है। जवानों की जवाबी कार्रवाई से सभी आतंकी फरार हो गए हैं।